हेलो एव्रिवन आज मैं आपको ड्रेस मेकिंग एंड स्विंग टेकनोलोजी ट्रेड से सम्मंदित मल्टिपल चोईस कोश्चन को पढ़ाऊंगे जो आपको ITI एनन CTI की एक्जाम की प्रिपेशन करने में मदद करेंगे वीडियो को ध्यान से देखें और नोट्स जरूर बन कोस्चन नमबर वन कड़ाई के लिए कितने नमबर का धागा परयोग करते हैं। Option A, 40 number, Option B, 60 number, Option C, 80 number, Option D, 150 number, तो correct is D, 150 number, next, question number 2, डार्निंग सुई का आकार कैसा होता है, Option A, छोटी सी, Option B, बड़ी सी, Option C, मुड़ी हुई, Option D, fine, तो correct answer is C, मुड़ी हुई, next, question number 3, सल्वार के पाउंचे सुन्दर बनाने वाले सहायक पुर्जे का नाम लिखे, Option A, कुल्टर, Option B, जिग जैकर, Option C, टकर, Option D, हैमर, तो correct option is B, जिग जैकर, next, question number 4, एसामान्य सरीर का नाप लेने के लिए विशेश टेप, डैस परियोग होता है, Option A, इंची टेप, Option B, CPG टेप, Option C, मेटर, Option D, उक्त में से कोई नहीं, तो correct answer is B, CPG टेप, Next, question number 5, छोटी पतली सुनेहरे नक्के की सुई का नंबर बताएं, Option A, 12 नंबर, Option B, 11 नंबर, Option C, 10 नंबर, Option D, 9 नंबर, छोटी पतली सुनेहरे नक्के की सुई का नंबर, Option A, 12 होता है, Next, question number 7, मशीन निडल पर किस दिशा से प्रकास ठीक आता है, Sorry, 6, मशीन निडल पर किस दिशा से प्रकास ठीक आता है, Option A, दाइं और से, Option B, बाइं और से, Option C, दोनों और से, Option D, उपर से, तो, correct option is B, बाइं और से, Next, question number 7, वर्क्शॉप में काम करते समय, डैस पहने, Option A, खुले कपड़े, Option B, वर्क्शॉप कोट, Option C, फैस्नेबल कपड़े, Option D, कोई भी कपड़े, तो, correct answer is B, वर्क्शॉप कोट, Next, question number 8, फ्रेंच कर्व का पर्योग करते हैं, A, लाइने बनाने के लिए, B, गुलाइयां बनाने के लिए, Option C, ड्राफ्टिंग के लिए, D, होल करने के लिए, तो, correct option is B, गुलाइयां करने के लिए, Next, question number 9, कौन से पुर्जे से सिलाई करते समय कपड़ा स्वेम मुड़ता जाता है, Option A, जिक चैकर, Option B, हैमर, Option C, कुलिटर, Option D, एड़्जेस्टेबल हैमर, तो, correct option is D, एड़्जेस्टेबल हैमर, Next, question number 11, Factory उप्योग में आने वाली तीर्व सिलाई मशीन का क्या नाम है, Option A, टेलर मॉडर, Option B, स्टीम लाइन मॉडल, Option C, लिंक मॉडल, Option D, पावर मशीन, तो, correct is D, पावर मशीन, Next, question number 11, कपड़ों पर निशान लगाने के लिए दरजी, डैश का पर्योग करते हैं, Option A, पैंसिल, Option B, टेलर चॉक, Option C, ट्रेसिंग वील, Option D, कैंची, तो, correct answer is, टेलर चॉक, जिसको सिंपल चॉक भी कहते हैं, Option B, Next, question number 12, वस्तरों को सजाने वाला टांका कौन सा नहीं है, Option E, सेड स्टिच, Option B, ब्लैंकेट स्टिच, Option C, पैडिंग स्टिच, ऑप्शन D, आइलेट स्टिच, तो, correct is, C, पैडिंग स्टिच, पैडिंग कोई स्टिच नहीं है, Next, question number 13, Thread cutting device का मुख्य काम, डैस है, Option A, pressure foot, उचा करना, Option B, उपर नीचे के धागे काट देना, C, सुई में धागा डालना, Next, D, चैन स्टिच बनाना, तो, correct option is, B, उपर नीचे के धागे काट देना, Next, question number 14, कौन से धागे अधिक सुन्दर आकर्शक तथा नमूनेदार होते हैं, Option A, सादा, Option B, एठन वाले, Option C, मिसरित, Option D, मोटे, तो, correct option is, C, मिसरित, अगर आपको वीडियो पसंद आए, तो, उसे लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, कीजिए, थैंक यू, सब्सक्राइब, औ Bishop impat graph consistent, मिसरित, Option D, में भूब जसे वीडियोON,